हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग Sanyasi Revolt को कवर करेंगे जो 1763 में शुरू होकर साल 1800 तक चला। स्टार्ट करते हैं इस मूवमेंट के बैकग्राउंड से। साल 1764 में बैटल ऑफ बक्सर हुआ था। इस बैटल के अंत में एक ट्रीटी साइन हुई थी। इस ट्रीटी का नाम था ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद, जिसमें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बिहार, बंगाल और उड़ीसा के दीवानी राइट्स मिल गए थे, यानी अब वो इन जगहों से टैक्स कलेक्ट कर सकते थे। इसके कुछ समय बाद ही बंगाल में 1770 में ग्रेट बंगाल फेमाइन आ गया। But British East India Company लगातार अपनी टैक्स की डिमांड्स को बढ़ाती जा रही थी। छोटे मोटे ज़मींदार और विलेज हेडमैन तो अब इस हालत में ही नहीं थे कि वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की बढ़ती हुई टैक्स डिमांड्स को पूरा कर सकें। ऐसे में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने टैक्स ना देने वाले ज़मींदारों को उनकी ज़मीनों से बेदखल कर दिया। और यही वो ज़मींदार थे जिनसे सन्यासियों को पैसे, उनकी ज़रूरतों की चीज़ें और कभी-कभी तो ज़मीनें भी मिल जाती थी। But British East India Company की हार्श इकोनॉमिक पॉलिसीज़ के चलते सन्यासियों को उनकी ज़रूरतों की चीज़ें मिलनी बंद हो गई थी। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की नज़र में तो सन्यासियों की पहले ही कोई वैल्यू नहीं थी। वो तो इन्हें trading pilgrims, gypsies of Hindustan और ठग्स मानते थे। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने इन सन्यासियों के मूवमेंट पर भी, पिलग्रिमेजेस और श्राइन में जाने तक पर भी टैक्स लगाना शुरू कर दिया था। सन्यासियों के लिए ये लिमिट क्रॉस हो चुकी थी, वो अब इस बात से बौखला गए थे और उन्होंने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ रिवोल्ट कर दिया और इसी रिवोल्ट को Sanyasi Revolt कहा जाता है। रिवोल्ट करने वाले सन्यासियों में सभी के सभी साधु और संत नहीं थे। इनमें से कुछ लोग पहले किसान थे जिन्हें उनकी ज़मीनों से निकाल दिया गया था। कुछ लोग छोटे ज़मींदार थे जिनकी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने ज़मींदारी छीन ली थी और अब ये लोग भी सन्यासियों के साथ ही थे। कुछ ऐसे लोग भी इन सन्यासियों के साथ आ गए थे जो पहले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की आर्मी में काम करते थे, जो सोल्जर्स थे, बट अब उन्हें नौकरी से निकाल दिया गया था। इसी के साथ साथ गांव के गरीब लोग भी इस Sanyasi Revolt में शामिल हो गए थे। कहने का मतलब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा सताए गए कई वर्ग के लोग Sanyasi Revolt में शामिल हो चुके थे। अब देखते हैं Sanyasi Revolt के मेन लीडर्स कौन-कौन थे। Sanyasi Revolt के मेन लीडर्स में थे मजनूम शाह, जिन्हें मजनू शाह भी कहा जाता है, देवी चौधरानी, चिराग अली, भवानी पाठक और मूसा। इन सन्यासियों ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ रिवोल्ट कर दिया था और ये रिवोल्ट शुरू हुआ था 1763 में। इन्होंने ब्रिटिश फैक्ट्रियों पर रेड मारी, उनकी तिजोरियां लूट ली, उनके सोल्जर्स के साथ सीधी लड़ाई भी की। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी इस रिवोल्ट को जल्दी से जल्दी सप्रेस कर देना चाहती थी, बट एक लंबे समय तक लड़ने के बाद वॉरेन हेस्टिंग्स के नेतृत्व में इस मूवमेंट को क्रश किया गया। हालांकि उसके बाद भी ये मूवमेंट धीमी गति से चलता रहा और साल 1800 के आसपास जाकर ये मूवमेंट शांत हो पाया। इस रिवोल्ट में मुस्लिम्स और हिंदूज दोनों ने बराबर का पार्टिसिपेशन दिखाया।
मुस्लिम सन्यासियों को फ़कीर कहा जाता है और इस रिवोल्ट में काफ़ी सारे फ़कीर मदरिया सूफी ऑर्डर को बिलोंग करते थे। इसी तरह सन्यासियों में काफ़ी सारे सन्यासी दसनामी नागा सन्यासी थे और इसीलिए Sanyasi Revolt को फ़कीर Sanyasi Rebellion भी कहा जाता है। इस मूवमेंट में विमेन पार्टिसिपेशन भी देखा गया। Bankim Chandra Chattopadhyay ने अपने नॉवल देवी चौधरानी में ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट विमेन के रोल और उनके पार्टिसिपेशन की इंपॉर्टेंस को हाईलाइट किया है। Bankim Chandra Chattopadhyay ने एक और नॉवल लिखा है Anand Math. ये एक सेमी हिस्टोरिकल नॉवल है जो कि सन्यासी मूवमेंट पर ही आधारित है। इस नॉवल में उन्होंने Vande Matram को भी इंक्लूड किया है। Vande Matram बेसिकली एक पोएम है जिसे Bankim Chandra Chatterjee ने ही लिखा था 1870 में और 1882 में इसे इन्होंने अपनी बुक Anand Math में भी इंक्लूड कर लिया था। इसी पोएम के फर्स्ट टू वर्सेस को इंडियन नेशनल कांग्रेस की वर्किंग कमेटी ने अक्टूबर 1937 में अडॉप्ट किया as national song of India. तो इस वीडियो में हमने सन्यासी मूवमेंट से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट डिटेल्स को कवर कर लिया है। इंडिया की History और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को डिटेल में समझने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.